Hello friends, welcome to my channel Beats Of Board. In today's video we learn about the chapter number 9 of English Literature First Flight of class 10 CBSE board, which is the Ma- Madam Rides the Bus. तो हमारा first Flight का chapter number 9 Madam Rides the bus, इसके Explaination को आज की वीडियो में हम, हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम इस चैप्टर का चैप्टर स्केच देख लेते हैं कि हम आखिर इस चैप्टर में पढ़ने क्या वाले हैं। तो ये जो चैप्टर है Madam Rides the bus, <clears throat> ये एक 8 साल की लड़की का एक बहुत ही सेंसिटिव स्टोरी है और ये इस स्टोरी में बेसिकली बताया क्या गया है, तो इस स्टोरी में उसकी सबसे पहली बस जर्नी यानी बस के द्वारा सबसे पहली वो अपने जीवन की यात्रा करती है और जब वो पहली बार अपने गांव से बाहर निकलती है और बाहर की दुनिया को देखती है, उसके बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। इस, इस स्टोरी में बताया गया है कि कैसे जब वो बाहर की दुनिया को देखने जाती है बस से, तो उसे बाहर की दुनिया बहुत ही फैसिनेटिंग लगती है और जब वो, अ, बस राइड करती है तो वो बहुत एक ये उस ये उसके लिए बहुत ही एक मिस्टीरियस जर्नी होती है, बहुत सारी नई नई चीज़ें देखती है <clears throat> और वो इस ये, वो इस यात्रा को जो है वो अकेली करना चाहती है, मतलब वो अकेली ही, ये जो उसकी फर्स्ट ये जो जर्नी होती है इसको वो अकेले तय करती है। वो हर एक मिनट को जब वो बाहर जाती है तो वो अपने उस यात्रा के हर एक मिनट को बहुत ही इन्फॉर्मेटिव पाती है और वहाँ पे जो है मतलब बहुत सारी नई नई चीज़ें वो हर पल सीखती है अपने उस जर्नी में <clears throat> कि कैसे जो है मतलब कई सारे नई चीज़ें सीखती है जो अपने जो उसके आसपास जो पड़ोसी मतलब जो उसके आसपास जो उसके बस में बैठे होते हैं उनसे बहुत सारी बहुत ज़्यादा <clears throat> चीज़ें सीखती है। जो बस जर्नी है उसके बारे में सीखती है, कैसे <clears throat> बस से जो है बस का जो बस में जितने भी लोग गए थे मेला करने के लिए कैसे वो लोग मनी कलेक्ट कर रहे थे वो सब देखती है और वही सब देखने के लिए <clears throat> अपने पड़ोसियों से ये सब के बारे में सुन रहती है, इसलिए उसको जिज्ञासा हो जाती है कि एक बार वो अकेले इस बस यात्रा को तय करेगी। तो एक दिन वो बस पर अकेले चढ़ जाती है और वाप-, वापस जो है वहाँ से आती है और अब जब वापस लौटती है तो उसके पास एक नया एक्सपीरियंस होता है। तो हम इसका ओवरव्यू देख लेते हैं चैप्टर का डिटेल में। तो सबसे पहला पैराग्राफ इस चैप्टर का, Valliammai and her pastime. जो वलिया माई कौन थी, तो वो 8 साल की लड़की जिसके बारे में हम इस कहानी में बात करने वाले हैं उसी का नाम वलिया माई है। तो उसके बारे में यहाँ पे बताया हुआ है कि वलिया माई एक लड़की थी जिसको कि वलिया माई अब थोड़ा बड़ा नहीं है तो इसको छोटे में जो है वल्ली बोला जाता था, कि 8 साल की लड़की थी और वो नई नई चीज़ों के बारे में जानना चाहती थी। वो एक जिज्ञासु लड़की थी और उसके घर के आसपास कोई भी ऐसा नहीं था जिसके साथ वो खेल सकती थी, मतलब उसकी उम्र का कोई भी नहीं था। तो इसीलिए उसका सबसे अच्छा जो समय था वो ये था कि वो अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर बाहर के दृश्य को देखती रहती थी और इससे हमेशा उसे नए एक्सपीरियंसेस मिलते थे, इसलिए ये उसे पसंद था। जो हमेशा क्या होता था, जब वो अपने घर के दरवाजे से खड़े होकर बाहर देखती रहती थी तो हमेशा जो है एक बस उस गली से गुजरती थी और जो कि उसको बहुत ही अच्छा लगता था। और वो हमेशा जो है उस बस में रोज़ रोज़ नए यात्री बैठे होते थे, नए पैसेंजर्स बैठे होते थे, तो रोज़ नए नए लोगों को वो देखती थी, जिससे कि वल्ली को बहुत ही ज़्यादा खुशी होती थी।
नेक्स्ट पैराग्राफ है हमारा कि जब वल्ली अब रोज़ रोज़ उस बस को देखती है तो वल्ली के मन में उस बस में एक बार बैठने की इच्छा जागृत हो जाती है। तो उसके बारे में यहाँ पे बताया हुआ है कि प्रत्येक दिन जो जो है वल्ली उस बस को देखती है तो वो चाहती है कि वो भी एक दिन उस बस में बैठे और उस बस से यात्रा करे। और ये जो उसकी इच्छा होती है वो दिन प्रतिदिन और बढ़ती जाती है और इसलिए ये उसकी एकदम एक उसका डिज़ायर बन जाता है, उसकी एक चाहत बन जाती है कि वो एक बार उस बस से यात्रा करे। वो हमेशा जो है उसमें नए नए लोगों को देख, देखती है। जब बस बस जो है लोगों को लेकर जाती है उस टाइम भी नए लोगों को देखती है और फिर जब उधर से जो है वापस बस रिटर्न होती है उसमें फिर नए लोग बैठे होते हैं, उनको वो बड़े ध्यान से देखती है। और वो इसमें ये भी बताया हुआ है कि अगर उसका कोई फ्रेंड जो होता था, अगर वो अब बस से किसी यात्रा पर गया होता था और जब वो वापस आकर अपने दोस्त से उससे बताता है, मतलब कोई भी हमारे दोस्त कहीं जाते हैं तो वापस आके हमसे बताते हैं ना कि ये ये हुआ या हमने ये किया, तो वैसे ही उसका कोई स्कूल फ्रेंड होगा तो उसकी, उसका जब कोई फ्रेंड उससे आके बोलता था कि उसने बस से यात्रा की और अपनी उस जर्नी के बारे में बताता है तो उसको बहुत ही जेलस फील होता है और वो चिल्ला भी देती है कभी कभी। तो वही यहाँ पे बताया हुआ है कि मतलब उसकी इच्छा थी कि वो खुद एक बार जो है बस में बैठे। फिर नेक्स्ट पैराग्राफ में बताया गया हुआ है कि वल्ली कैसे जो है बस जर्नी के बारे में अलग अलग डिटेल्स जो है वो ढूंढती है। तो बहुत सारे दिनों और महीनों तक जो है वल्ली जो है अपने नेबर्स पड़ोसियों की बात सुनती है कि कौ, कौन से लोग जो है उस बस से जर्नी करते हैं। वो अपने पड़ोसी से कुछ क्वेश्चन भी करती है क्योंकि वो उसके ऐसे पड़ोसी जो कि रेगुलर ट्रेवलर्स थे बस के, मतलब उनको हमेशा बस से आना जाना लगा रहता था, तो उनसे कुछ क्वेश्चन पूछती है। और इससे जो है कुछ कुछ थोड़ा बहुत डिटेल जो है उसके उसके पड़ोसी जो है उसको दे देते हैं, जिससे बस जर्नी के बारे में उसे थोड़ा सा ज्ञान हो जाता है। उसको ये पता चल जाता है कि जो बस का किराया है वो तीस पैसे, मतलब अपने घर से अगर वो शहर तक जाती है तो उसको तीस पैसे किराया देना पड़ेगा और यहाँ से उसको शहर तक जाने में लगभग पैंतालीस मिनट लग, लगते थे, ठीक है। तो उसके बाद से वो पूरा ये प्लानिंग करती है और बहुत सारे लंबे समय तक वो यही सब जोड़ घटाना कैलकुलेशन करती है कि कितना समय लगेगा, कितना पैसा उसको जुटाना पड़ेगा। तो अब नेक्स्ट पैराग्राफ में दिया हुआ है कि वली टेक्स the bus. अब सब ये प्लानिंग कर लेती है तो वो वली जो है बस में पहली बार चढ़ती है, कब है, कैसे चढ़ती है, क्या होता है उसके साथ, वो अब बताया है यहाँ पे। तो वल्ली जो है स्प्रिंग आफ्टरनून, बसंत ऋतु थी और उस समय दोपहर में वल्ली जो है बस के सामने जाती है, बस में जाती है। उस बस में केवल उस टाइम जो है छः से सात पैसेंजर बैठे होते हैं बस में। और बस जो था वो बस एक नया नया बस था, तो इसलिए वहाँ उस, उसकी जो सीटें थी वो बहुत ही सॉफ्ट थी और बहुत ही लग्जरियस यानी महंगी लग रही थी, आरामदायक लग रही थी। जो कंडक्टर था वो जो है jolly sort of a person, यानी वो एक मजाकिया इंसान था और वो जो है वल्ली को बस में आगे वाली सीट पर बैठने के लिए वो बोलता है। वो वल्ली को जो है मैडम कहता है, मैडम कहकर वो वल्ली को रिप्रेजेंट करता है। जो वल्ली होती है जब वो बस में बैठती है तो चूंकि वो पहली बार बस में बैठी होती है तो वो बस के बाहर जो है खिड़की से देखती रहती है और बाहर की जो बाहर का जो भी दृश्य होता है उसकी तरफ वो बहुत ही आकर्षित होती है। वो बाहर एक नहर नहर देखती है, पाल्म ट्रीज देखती है, बैर के पेड़ देखती है, ग्रासलैंड हरे हरे घास के मैदान देखती है, पहाड़ होते हैं और नीले आकाश को वो देखती है आराम से कॉर्नर सीट पर बैठकर बस की विंडो से। फिर वो देखती है, क्या देखती है कि एक गाय जो है वो बस की तरफ दौड़ी दौड़ी आ रही है, जिस जिसे देखकर वो बहुत ही खुश हो जाती है, हंसने लगती है और ताली बजाने लगती है। और जो जो the cow was not moving aside despite continuous honking by the driver. और वो ये देखकर हंसती और ताली बजाती है। और ये वो वो ये भी देखती है कि बस का ड्राइवर कितना भी हॉर्न बजा रहा था तभी भी वो गाय जो है वो साइड नहीं आ रही, साइड नहीं हट रही थी, बल्कि वो जो है बस की तरफ और आगे बढ़ती जा रही थी। अब नेक्स्ट पैराग्राफ में बताया है कि अब जब बस टाउन में पहुंच जाती है, उसमें वल्ली भी जब टाउन पहुंच जाती है तो क्या होता है। तो कुछ समय बाद जो है जो बस है वो टाउन पहुंच जाती है। वल्ली वहाँ देखती है कि बहुत सारे चमकीले दुकान और बड़े बड़ी भीड़ें वहाँ पर इकट्ठा हैं। वो वो बस में ही वो बस में ही रुक जाती है और सारे पैसेंजर्स जो है बस से नीचे नीचे उतर जाते हैं। तो फिर कंडक्टर क्या करता है, कंडक्टर उसे पूछता है कि क्या तुम्हें नीचे नहीं जाना, और that he would go, the conductor asked to get down but she told him that she would go back in the same bus. मतलब कंडक्टर सब सारे पैसेंजर्स उतर जाते हैं तो कंडक्टर पूछता है कि क्या मैडम आपको आपको नहीं जाना, आप बाहर नहीं घूमेंगी? तो वो वाली बोलती है कि नहीं, मुझे यही बस पकड़ के वापस अपने घर जाना है। फिर वो क्या करता है, जो कंडक्टर होता है वो उसको बोलता है कि चलिए आप यहाँ आ गई है तो मैं आपको कोल्ड ड्रिंक दे रहा हूँ, आप कोल्ड ड्रिंक ले लीजिए, आप पी लीजिए। तो बोलते हैं कि नहीं मेरे पास पैसे नहीं है, मैं सिर्फ किराया है बचा हुआ है मेरे पास। तो वो बोलता है कि मैं आपको अपनी तरफ से एक ऑफ़र देता हूँ, आप उसे ले लीजिएगा। तो वो बहुत ही समझदार लड़की होती है वली, जैसे कि हम सभी को हमारे घर वाले बोलते हैं कि मतलब कहीं भी अगर हम बाहर अगर कोई कुछ खाने पीने के लिए लेता है तो उसको नहीं लेना चाहिए। तो बहुत ही समझदार लड़की होती है, वो मना कर देती है कि नहीं मुझे नहीं लेना है। उसके बाद से ठीक है, तो तब वो कंडक्टर मान जाता है। उसके बाद से लास्ट पैराग्राफ में बताया हुआ है कि अब वो जर्नी से वापस लौटती है, कैसे जो है मतलब अप, अपने घर की तरफ वापस वो आती है। तो जब बस वापस गांव की तरफ आती है तो वली वली दोबारा से उन सारी चीज़ों को जो है एकदम नए उत्साह के साथ देखती है। मतलब एक अभी तुरंत देखी रहती है सब, फिर जब बस वापस लौटता है तब ये नहीं होता है, वो बोरिंग फील नहीं करती है, फिर से वो एकदम इंजॉयमेंट के साथ जो है सारे दृश्य को देखती है, वो बोर्ड नहीं होती है और हर चीज़ को फिर से नए तरीके से उसको जो है खुद को मतलब देखती है उसी एक्साइटमेंट के साथ जैसा कि वो फर्स्ट टाइम में उसने फील किया था। अचानक से वो देखती है कि वहाँ पर रोड पर जो है एक जवान गाय मरी हुई है और वो सड़क के किनारे पर मरी, मरी हुई है सड़क के किनारे पर। और फिर वो ध्यान से देखती है तो उसे पता चलता है कि यह वही काऊ है। जब वो जब वो शहर की तरफ जा रही थी तो उस टाइम जो जो गाय थी जो बस की तरफ दौड़ के आ रही थी ये वही गाय थी। उसे बहुत ही बुरा लगता है, बहुत ही वो उदास हो जाती है उसको देखकर। और फिर जो बस है उसके तो बस तो उसके आगे बढ़ जाता है, लेकिन जो वल्ली है वो अभी भी उस मरे हुए गाय के बारे में मरी हुई गाय के बारे में सोचती रहती है। और उसके बाद से जो है वो बस के बाहर नहीं देखती क्योंकि वो उदास हो गई रहती है। और जब बस जो है वापस विलेज आ जाता है, गाँव आ जाता है, तो वो सीधे उतर के जो है सीधे अपने घर चली जाती है। और उसके बाद से जो है वो अपने मदर को ये जानने नहीं देती है कि अपने जो उसका सीक्रेट जर्नी था वो उसने इसके बारे में किसी को नहीं बताया था। तो वो अपने इस यात्रा के बारे में अपनी मदर को नहीं बताती है, उसके लिए एक सीक्रेट जर्नी रहती है। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। एक बार फिर से हम इस चैप्टर के हाईलाइट्स को देख लेते हैं, जिससे कि हमारा फिर से जो है ये चैप्टर रिवीजन हो जाए।
तो ये स्टोरी क्या थी, एक आठ साल की लड़की की थी जिसका नाम वलिया माई था। वो बहुत ही जिज्ञासु लड़की थी और हर चीज़ के बारे में जानना जाना जानना चाहती थी। उसको सबसे अच्छा क्या लगता था तो उसके घर के घर के दरवाजे पर खड़े होकर बाहर गली में क्या हो रहा है ये देखना उसे बहुत ही पसंद था। और उसकी गली से हमेशा एक बस जाती थी आ, हर घंटे पर उसके गांव से जो है जो सबसे नज़दीकी जो शहर था वहाँ पर वो बस जाती थी। फिर उस वो रोज़ उस बस को देखती तो देखती थी तो उसको मन में ये इच्छा होने लगी कि वो भी एक बार उस बस में बैठे। और ये उसका जो है बहुत ही एकदम उसका डिज़ायर हो गया, बहुत ही उस, बड़ी उसकी चाहत हो गई कि वो बस में एक बार बैठे। तो वल्ली क्या करती है, अपने नेबर से, से जो है उस बस जर्नी के बारे में डिटेल्स इकट्ठा करती है। और जो उसके नेबर्स जो रेगुलर यूजर्स होते हैं उस बस के, यानी रोज़ यात्रा करते हैं, उनसे भी जो है वो इन्फॉर्मेशन ले लेती है कि कितना किराया लगता है और कितना टाइम लगता है टाउन जाने में और वहाँ से आने में। फिर क्या होता है, फिर एक स्प्रिंग सीजन में जो है वसंत ऋतु में वो उस बस में अकेली चढ़ जाती है। उसने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ले लिए होते हैं, जैसे कि वो ये जान जाती है कि जो शहर है उसके घर से सिर्फ छः मील की दूरी पर था और वहाँ पर जाने का किराया तीस पैसा था वहाँ तक जाने में, और ये पैंतालीस मिनट लगते थे। फिर वो सोचती है कि तीस पैसे जाने में लग रहा है तो तीस पैसे आने में भी, तो वो लग वो जो है साठ पैसे यानी लगभग साठ पैसे उसको जुटाने थे ताकि वो अपनी जर्नी कंप्लीट कर सके। तो वल्ली जो है प्लान बना लेती है टाउन जाने का और वो सिक्सटी पैसे सिक्सटी पैसे जो है वहाँ पर जाने के लिए इकट्ठा कर लेती है। और फाइनली एक दिन जो है एक बजे के करीब दोपहर में जो है वो बस से टाउन की तरफ जाती है। एक बजे क्यों जाती है, क्योंकि दोपहर में क्या होता है जनरली कि मम्मी लोग जो है खाना बना के दोपहर में सो जाती हैं, तो वो सोचती है कि उसी वही सबसे परफेक्ट टाइम होगा जाने के लिए। उस दिन वल्ली बहुत खुश होती है और वो बस पकड़ लेती है। और जब वो शहर जा रही होती है तो वल्ली देखती है कि रास्ते में एक गाय जो है वो उसकी बस की तरफ आ रही होती है और जब ड्राइवर हॉर्न मारता है तभी भी वो साइड नहीं हटती है और वो बस की तरफ ही आ रही होती है। और ये देखकर जो है वल्ली जो है बहुत खुश होती है और वो ताली बजाने लगती है। और जब जो है वो जो बस जो है जब शहर पहुंच जाता है तो वल्ली बस से नीचे नहीं उतरती है और कंडक्टर उसको कोल्ड ड्रिंक ऑफर करता है, उसको भी वो लेने से मना कर देती है। और फिर वापस जब रिटर्न होता है, रिटर्न बैक होता है, वापस जब गांव की तरफ आने लगता है तो उस रास्ते में फिर से जो है उसी काऊ को जो है रोड पर मरे हुए मरे पड़े हुए देखती है। और ये उसके लिए एक बहुत ही अनप्लीजेंट साइड था, बहुत ही उसको ये ख़राब लगा और बहुत उदास हो गई। और उसके बाद से वो बाहर नहीं देखी बस के बाहर, क्योंकि अब वो उदास हो गई थी। और जब बस जो है गाँव चला, गाँव में पहुँच गया लगभग तीस चालीस पर, तो वो दौड़ के सीधे अपने घर गई बस से उतर कर। और वो घर जाकर जो है अपनी मदर के मदर को इस जर्नी के बारे में नहीं बताती और ये उसका एक सीक्रेट जर्नी होता है जब वो पहली बार बस में अकेले बैठकर यात्रा करती है। तो यहाँ पर ही हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। I hope ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। So thank you for watching the video. So bye bye, take care, stay safe, keep learning and keep watching my channel Beats Of Board. Thank you.